सो हाई गाइस, इस वीडियो में आपके साथ ना BGMI and PUBG mobile में जो भी सारी बेसिक्स एंड एडवांस सेटिंग्स हैं वो मैं आपके साथ ना शेयर करने वाला हूँ। एंड साथ में मैं आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा कि किस सेटिंग्स को ऑन करने से क्या होता है, किस सेटिंग्स को ऑफ करने से क्या होता है, काफी सिंपल वे में। बिकॉज जो बेसिक्स एंड एडवांस सेटिंग्स है ना काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है गेम का। एंड आपने नोटिस किया होगा जितने भी सारे अच्छे या फिर कॉम्पिटेटिव प्लेयर्स हैं सबकी जो बेसिक सेटिंग्स होती है काफी परफेक्ट होती है। बिकॉज अगर आपकी जो बेसिक्स एंड एडवांस सेटिंग्स हो काफी परफेक्ट है तो आपका गेम प्ले को ना काफी कॉम्प्लीमेंट करेगा एंड आपका जो गेम प्ले है ना काफी इंप्रूव हो सकता है। सो अगर आपको भी आपकी जो सेटिंग्स है उसको प्रॉपरली कस्टमाइज करना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। So let's start the video. So जैसे हम लोग हमारी जो सेटिंग्स उसको ओपन करते हैं, सबसे पहले इधर हमको ऊपर टॉप में ना दो ऑप्शन दिखते हैं, basic controls and advance controls. तो सबसे पहले मैं आपके साथ ना जो बेसिक कंट्रोल्स है ना वो शेयर कर देता हूँ एंड बेसिक कंट्रोल्स में जो भी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होगी ना मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सो सबसे पहले जो हमको सेटिंग्स दिखती है वो है फायर सेटिंग्स। तो जो फायर सेटिंग्स है ना इसको ना आप सेम कॉपी करके यूज कर सकते हो। उसके बाद जो हमको सेकंड सेटिंग्स दिखती है वो है scope settings. So scope settings में ना आपको टोटल पांच डिफरेंट मोड मिलते हैं। तो उसमें जो हमारा फर्स्ट मोड आता है वो है स्कोप मोड। सो जो स्कोप मोड की सेटिंग्स है ना डिपेंड करती है कि आप ना कौन सा कंट्रोल यूज करते हो। मीन्स अगर आप टू फिंगर खेलते हो तो इसमें ना आपको आपका जो स्कोप मोड है इसको हमेशा ना टैप पे रखना होगा, तभी आपके लिए ना बेस्ट वर्क करेगी। एंड अगर आप थ्री फोर या फिर उससे ज्यादा फिंगर्स यूज करते हो तो आप जो आपका स्कोप मोड है इसको होल्ड पे रख सकते हो और आपके लिए काफी परफेक्ट होगा। एंड स्कोप मोड के साइड में ना आपको दूसरी सेटिंग्स देखने मिलेगी, camera rotation while ADS. So आपको इस सेटिंग को ना हमेशा डिसेबल रखना है बिकॉज अगर आप इसको इनेबल करते हो तब जब भी स्कोप पे टैप करोगे ना एंड गलती से आपकी जो फिंगर है मूव हो जाती है तो इससे जो आपका पूरा स्कोप है उसका जो एम है ना पूरा मूव हो जाएगा एंड आपका जो एम है ना काफी चोक हो सकता है। आप ना स्क्रीन पे देख सकते हो। सो आपको इस सेटिंग को ना हमेशा डिसेबल रखनी है, इससे अगर आपकी जो फिंगर है गलती से मूव भी होती है तब भी आपका जो एम है ना मूव नहीं होगा। सो इन दो सेटिंग्स के बाद बाकी की जो तीन सेटिंग्स हैं तीनों को ना आप सेम कॉपी कर सकते हो बिकॉज ये काफी बेसिक सेटिंग्स है। सो उसके बाद जो हमको नेक्स्ट सेटिंग देखने मिलती है वो है पीक सेटिंग। तो पीक सेटिंग में भी ना हमको तीन मोड देखने मिलेंगे, lean mode, peek and open scope and camera rotation while leaning. जो लीन मोड इसको ना आपको हमेशा होल्ड पे रखना है एंड जो पीक एंड ओपन स्कोप है ये डिपेंड करता है कि आप ना कौन सा लेआउट यूज करते हो। मीन्स अगर आप टू या फिर थ्री फिंगर खेलते हो तो इसमें ना आपको इसको ना हमेशा इनेबल रखना पड़ेगा, तभी आप जब भी पिक करोगे तो आपका जो स्कोप है ना ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। एंड अगर आप फोर फिंगर या फिर उससे ज्यादा खेलते हो तो आपने इसको डिसेबल रख सकते हो। एंड उसके बाद जो हमारा कैमरा रोटेशन वाइल लीनिंग है, सो ये सेटिंग ना सेम वर्क करते हैं जैसे ना मैंने आपको आगे एक्सप्लेन किया था स्कोप वाले में, तो इसको ना आपको हमेशा डिसेबल रखना है। सो बेसिक कंट्रोल्स के बाद जो हमारा नेक्स्ट आता है वो है एडवांस कंट्रोल। तो इसमें ना जो भी सारी सेटिंग्स है वो आप सारी देख सकते हो। सो एडवांस कंट्रोल में ना जो हमारी तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है वो है sprint sensitivity, third person perspective camera view and first person camera view. So जो स्प्रिंट सेंसिटिविटी बेसिकली जब भी आपकी जॉयस्टिक को ऊपर के डायरेक्शन में मूव करते हो एंड आपका जो कैरेक्टर है वो भागने लगते हैं तब यूज होता है। सो अगर हम इस सेटिंग को जीरो कर देंगे तो आप देख सकते हो हमारा जो कैरेक्टर है बिल्कुल भी स्प्रिंट नहीं करेगा, बिल्कुल बॉट की तरह मूव करेगा। एंड अगर हम लोग ने इसको पूरा हंड्रेड कर देंगे तो आप देख सकते हो जैसे मैं जॉयस्टिक को ना थोड़ा ही मूव कर रहा हूँ फिर भी हमारा जो कैरेक्टर है पूरा भागने लग रहा है। सो स्प्रिंट सेंसिटिविटी को ना आप आपके अकॉर्डिंग ना पूरी तरह से कस्टमाइज कर सकते हो। मेरे लिए ना सेवेंटी नाइन काफी बेस्ट वर्क करती है, तो आप भी चाहो तो आप भी इसको यूज करके एक बार ट्राई कर सकते हो। So third person first person camera view को ना आप देख सकते हो, आप इसको ना सेम कॉपी करके यूज कर सकते हो। सो इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट सेटिंग आती है वो है असिस्ट फीचर।
तो इसके अंदर जितनी भी सारी सेटिंग्स है ना काफी बेसिक है, तो इसको ना आप सेम कॉपी करके यूज कर सकते हो। तो इसके बाद जो हमारी आगे की सारी सेटिंग्स आती है उसमें हम लोग नेक्स्ट जाते हैं तो वो आता है graphics and audio. So graphics settings में ना सबसे पहले आपको ना ग्राफिक्स का ऑप्शन दिखेगा, इसको ना आपको हमेशा ना स्मूथ पे रखना है। इसके बाद जो हमको नीचे ऑप्शन दिखता है फ्रेम रेट्स का, तो फ्रेम रेट में जो भी आपके डिवाइस में सबसे ज्यादा हाई सपोर्टेड है ना वो रखना है। सो मेरे डिवाइस में ना एक्सट्रीम तक जाता है, मैंने एक्सट्रीम रखा हुआ है। एंड किसी किसी के डिवाइस में नाइनटी एफपीएस भी सपोर्ट करेगा, तो आपको ना नाइनटी एफपीएस रखना है। एंड किसी किसी के डिवाइस में ना अल्ट्रा एंड हाई तक भी सपोर्ट करेगा, तो उसमें ना आपको जो आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग ना बेस्ट सपोर्ट करता है उसको ना आपको रखना है। स्टाइल सेटिंग में ना जो कलरफुल है ना वो आप यूज कर सकते हो। एंड नेक्स्ट एंटी एलिसिंग ना आपको हमेशा डिसेबल रखना है, इससे ना आपको जो डिवाइस है ना काफी कम हीट होगा ना, आपका जो गेम है ना काफी स्मूथली रन करेगा। एंड इसके बाद नेक्स्ट ब्राइटनेस को आपको हमेशा फुल कर देना है, नॉन स्टैंडर्ड स्क्रीन को भी आपको हमेशा फुल कर देना है, ऑटो एडजस्ट ग्राफिक्स है उसको ना आपको हमेशा डिसेबल रखना है। एंड इसके बाद ऊपर ना आप देख सकते हो ग्राफिक्स का साइड के साइड में ना ऑडियो है, सो ऑडियो में ना आप सेम सेटिंग्स को ना कॉपी करके यूज कर सकते हो, आपके लिए काफी बेस्ट वर्क करेगी। सो इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट सेटिंग आता है वो है कंट्रोल बटन। सो अगर आपको भी मेरे जो कंट्रोल है वो चाहिए ना आपको यूज करना है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूंगा। एंड उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट सेटिंग आती है वो है sensitivity. सो मैंने ना मेरी जो sensitivity इस वीडियो में शेयर की हुई है, तो मैं आपको ना उस वीडियो का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप उधर से जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट सेटिंग आती है वो है पिकअप। सो पिकअप में जितनी भी हमारी ऊपर की सारी सेटिंग्स है वो सारी तो कॉमन ही रहेगी, सब उसको ना सेम मेरी सेटिंग्स को कॉपी करके यूज कर सकते हो। बट जैसे हम लोग ना ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो एमो पिकअप का ऑप्शन आएगा। सो बेसिकली इस सेटिंग्स में ना आपको सारी गन्स की जो एमो है उसको ना आपको सेट करना है, आपका कैरेक्टर ना कितनी कितनी एमो है ना सारी गन्स के लिए ना पिक करे। सो इस सेटिंग को ना आप आपके गेम प्ले के अकॉर्डिंग ना कस्टमाइज कर सकते हो कि आपको गेम में ना कितनी एमो चाहिए। एंड सेम आप first aid, energy drink and throwables के साथ भी कस्टमाइज कर सकते हो कि आपका कैरेक्टर ना कितनी सारी चीजें ना पिक करे। सो इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट सेटिंग आती है वो है क्रॉसर। तो इसमें आपको बेसिकली क्रॉसर एंड सारे स्कोप के लिए ना कलर चूज करना होगा। सो आपको जो भी कलर सबसे बेस्ट लगे वो ना आप आपके हिसाब से चूज कर सकते हो। इसके आगे की जितनी भी सारी सेटिंग्स वो काफी बेसिक एंड कॉमन है, इसको ना आप सेम कॉपी करके यूज कर सकते हो। सो यही थी हमारी पूरी बेसिक सेटिंग्स। तो मैंने आपके साथ ना पूरी ए टू जेड ना सारी जो सेटिंग्स है वो शेयर कर दी है। सो I hope आपका सेटिंग से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो क्लियर हो गया होगा इस वीडियो के थ्रू। सो आपको वीडियो के थ्रू आउट कहीं भी कोई भी सेटिंग ना समझ ना आई हो तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं पूरी ट्राई करूंगा आपको जो डाउट है उसको सॉल्व करने का। So take care and bye.